हेलो एवरीबॉडी, स्वागत है आप सभी का drug lord tycoon के एक और नए मजेदार एपिसोड में। तो लास्ट एपिसोड के एंड में अपने को 3000 क्वांटिटी का ऑर्डर मिला था, जिसमें से 1000 क्वांटिटी तो एपिसोड के अंदर ही कंप्लीट हो चुकी थी, बची थी 2000 की क्वांटिटी जिसको मैं ऑफलाइन कंप्लीट करने वाला था, जो कि मैंने किया भी। बट हुआ ये डिब्बे पैक करने तक टाइम हो चुका था ख़त्म, और वो जो बंदे ने अपने को ऑर्डर दिया था वो अपने से नाराज़ होकर चला गया। बट जैसे ही वो गया, एक और बंदा आया, उसने अपने को 2000 क्वांटिटी का ऑर्डर दे दिया, जो कि मैंने फुलफिल भी कर दिया। अकाउंट में पैसे देख रहे हो 42,000 पड़े हुए हैं। और एक और बंदा आया, उसके जाने के बाद में उसने भी अपने को 2000 क्वांटिटी का ऑर्डर दिया, और ये भी मैंने रेडी करके रख लिया। ये कितनी देर में आएगा एक बार बता देता हूँ। देख रहे हो 10 घंटे के अंदर ये बंदा आ जाएगा, और ये अपने को दे रहा है अट्ठाईस हज़ार डॉलर। मेरे को पता है अमाउंट कम है, कोई बात नहीं, ये अपने शुरुआत के ऑर्डर है, खुशी खुशी मैं दे दे रहा हूँ उनको, थोड़े से डिस्काउंट में दे रहा हूँ, क्योंकि ये ज़्यादा क्वांटिटी में अपने से माल परचेस कर रहे हैं ना, तो इतनी ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है। अभी मेरे पास में 377 की क्वांटिटी पड़ी हुई है, और थोड़ा बहुत माल जो यहाँ पर सूख रहा था। वैसे मेरी फैक्ट्री के अंदर पसारा देख रहे हो तुम आ, कितना सारा फैला हुआ है, क्योंकि पहले ना मैं एक एक बारी प्लांट उठा रहा था, जाकर रैक में लगा रहा था, बट अब मैं सीधा रैक उठाकर लेकर जा रहा हूँ और सीधा प्लांट एक ही रैक के अंदर मतलब 10 प्लांट्स जमा करके एक ही बारी में ला रहे हैं। और साथ ही साथ मैंने डिज़ाइन के अंदर भी ऑफलाइन थोड़ी सी छेड़छाड़ किया हूँ। ये दो एक्स्ट्रा पड़े हुए अपने पास में। पहले ना मैं बहुत ज़्यादा ऐसे घुसा घुसा के लगा दिया था, बट अब वै-, वैसे रखने की ज़रूरत नहीं। इसको ना इधर बैक साइड, वैसे इधर से तो लाइट आएगी, I am sorry, ऐसे चिपका कर ही लगाऊँ। इधर देखो धूप तो पड़ रही है, ठीक है, इधर धूप, अरे भाई पूरी पूरी धूप पड़ रही है इधर तो, पूरी की पूरी धूप पड़ रही है। मतलब एक और लाइन रेडी होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। मेरे को लगा नहीं था वहाँ की धूप मतलब यहाँ पर पड़ रही है, बट उतनी ज़्यादा पड़ेगी ये मेरे को पता नहीं था। इधर देख लो पूरी 100% धूप पड़ रही है, बस है यहाँ पर पानी की तकलीफ, जिसको अपन ने आ, Karliya भाई कंप्लीट। अब यहाँ पर पानी भी है और इधर धूप भी है। वैसे इधर पानी नहीं है ना, इधर अपने को पानी नहीं, इधर तो है ना पानी, इधर बैक साइड में पानी नहीं है, बट तो भी मैं एक और प्लांटर स्प्रिंकलर मंगाकर यहाँ पर लगा दूंगा। बहुत सारे लोगों के कमेंट थे कि इतने स्प्रिंकलर की प्लांटर की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। अरे इधर से हटा लो ना भाई, हो गया, नया परचेस करने की ज़रूरत ही नहीं है। बहुत सारे कमेंट थे कि तू नूब है, तेरे को नहीं आता, ये नहीं आता, वो नहीं आता। देखो भाई मेरे को पता है, मैंने एक्स्ट्रा स्प्रिंकलर मंगाया था, मैंने इसलिए मंगाया था क्योंकि आगे चल के मेरे को वो लगने वाले थे, इसलिए मैंने थोड़े से एक्स्ट्रा मंगा कर लगा दिया था। देखो ये वाला स्प्रिंकलर यहाँ भी क्लियर कर रहा है, यहाँ भी क्लियर कर रहा है, ये वाला स्प्रिंकलर, ये चार पॉट, मतलब ये दो पॉट, ये दो पॉट, इधर भी ये दो पॉट, ये दो पॉट, अभी भी यहाँ पर एक्स्ट्रा ही लगा हुआ है। इसमें से ये एक स्प्रिंकलर मैं हटाकर और दूसरी जगह लगा सकता हूँ। वैसे एक काम करते हैं, अभी फ़िलहाल में वो बंदा आने से पहले मेरे पास में देखो सीड्स तो है पड़ी हुई, मैं ना यहाँ पर दो और प्लांटर मंगा लेता हूँ, ठीक है, जो बड़े वाले प्लांटर थे ना, एक दो, फिलहाल में ये दो प्लांटर मंगाते हैं और लगा देते हैं। अब अपन ज़्यादा ज़्यादा माल उगा कर लगा सकते हैं। एक तो मन ये भी कर रहा है कि मैं ये सब बीच में ना थोड़ा सा गैप दे दूँ खुद के चलने के लिए, बट वो लाइट के अंदर ही काम हो जा रहा है, तो लाइटें अपनी बच रही है ना। अभी कुछ देर ऐसे यूज़ कर लेते हैं, अगर मेरे को सच में भी ज़रूरत पड़ेगी चेंज करने की तो मैं कर लूँगा, ठीक है, बट फिलहाल में उतना ज़्यादा सीन नहीं है। ये बीच का मैं प्लांटर हटा दे रहा हूँ भाई, इसको अपन लगा देंगे इधर साइड में, इधर से अपना पानी का टेंशन हो जाएगा ख़त्म। इधर नहीं लगाना वैसे, इसको लगाना है एक्चुअली इधर साइड में, ठीक है। बाकी ये वाला स्प्रिंकलर ये चार कवर कर रहा है, ये वाला स्प्रिंकलर ये चार कवर कर रहा है, तो पानी का कुछ भी टेंशन नहीं है। एकदम बढ़िया चल रही है सारी चीज़ें, धूप बराबर से आ रही है, प्लांटर बराबर से लगे हुए हैं, बस सीड्स है। अब देखना ये है कि कितनी क्वांटिटी एक बारी में अपने पास में रेडी हो रही है भाई। ये देखो इधर भी पानी मिल जाएगा, इधर भी धूप मिल जाएगी। तीरीरी पीरीरी चीरीरी एकदम फाड़ू का हो चुका न मेरी जान। अब मजा आएगा और प्लांट्स ग्रो करने में। चलो ये पंद्रह सीड है, पहले एक एक प्लांटर कवर करेंगे, मजा आएगा भाई, मजा आएगा। इतनी सारी क्वांटिटी तुम देखना अब अपने पास में रेडी होने वाली है कि लोगों का दिल दिमाग गुर्दा कलेजी सब घूमने वाला है। इस शहर का नंबर वन हम कैनबिस सप्लायर बनने वाले हैं, तुम देखना बस। शहर का नंबर वन बता रहा हूं मैं, कौन सा नंबर वन, नंबर टू नहीं, थ्री नहीं, फोर नहीं, कुछ भी नहीं। अभी स्किल पॉइंट भी अपने को जितनी भी अनलॉक होगी वो सारी की सारी स्किल पॉइंट अपने को बचा कर रखनी है, ताकि जल्द से जल्द मैं एम्प्लॉयज़ को हायर करूँ और उनसे बहुत सारा काम लूँ, क्योंकि अब मैं थक जा रहा हूँ भाई। ए मेरे पास में ये दो लाइट और एक्स्ट्रा, भाई साहब इसको लगा दो टेम्पररी इधर। बहुत ज़्यादा लाइट अपन ने मंगा ली थी, ये सब टेम्पररी लाइट रहेगी, इसको अपन बाद में यूज़ में ले लेंगे, ठीक है। फुल, अब तो और कोई टेंशन नहीं, अब तो और कुछ भी टेंशन नहीं। चलो अब प्लांट ग्रो हो रहे फटाफट से। ब्लू हेज तो भाई मैं बना ही नहीं रहा, मैं सिर्फ सिल्वर हेज और यस अभी तो सिल्वर हेज ही अनलॉक हुआ है, सिर्फ सिल्वर हेज के ऊपर अपन काम कर रहे हैं। भाई कितने सारे प्लांट रेडी हो रहे, जस्ट इमेजिन इसका पैसा अपने को कितना सारा मिलने वाला है, हैं? फुल फाड़ू काम हो जाएगा एकदम। मल्टीपल चीजें एक साथ अगर उठा सकते ना तो ज्यादा बढ़िया बात हो जाती भाई, एकदम मस्त काम होता। बार बार ऐसे मेरे को इतने इतने राउंड नहीं लगाने पड़ते। नासिर भाई जल्दी आओ, तुम्हारा माल रेडी है। नासिर भाई वैसे गैंगस्टर है, ठीक है, उनके साथ में दो बंदे घूमते बंदूकें लेकर, तो उनसे थोड़ा सा अपने को खतरा है, थोड़ा सा अलर्ट ही रहना पड़ेगा, ठीक है। इसमें परफेक्ट परफेक्ट प्लांट हो चुके हैं रेडी। रैक्स को कर लो भाई एकदम मतलब सही तरीके से जमा लो, पूरा पसारा मैंने फैला कर लगा दिया हूँ हर जगह। और ये सारी चीज़ें जब तक ग्रो हो रही है, जितने भी वो थे ना, मैं इधर से ना हटा रहा हूँ। और जो मेरे पास में शेल्फ पड़ी हुई थी क्या, जिसके अंदर सामान रखते हैं, वो शेल्फ के अंदर मैं पूरे सीड्स जमा लेता हूँ, जितने भी बाहर फैला कर मैंने रखा हूँ, है ना। ये शेल्फ को अपन अपने ठीक काउंटर के पीछे रख लेंगे। इधर साइड इज़ बिल्कुल परफेक्ट। बाकी ये रैक्स तो मेरे को और अभी बहुत सारी मंगानी पड़ेगी भाई, बहुत ज़्यादा ही मेरे को रैक मंगाना पड़ेगा। अभी अपने पास में अच्छी खासी रैक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ रैक है। दो और रैक मंगा ही लेते हैं ना, ड्राइंग रैक एक दो। ये कितने एक हज़ार डॉलर की आ रही है, थर्टी एट थाउजेंड डॉलर है अपने पास में। क्योंकि देखो इतनी रैक के अंदर पहले जितने अपने पास में प्लांटर थे ना उसका माल आ रहा था, बट ये अभी हमने दो और लगा दिए।
हाँ दो और लगा दिए तो उसका भी माल आना चाहिए ना। इसके अंदर अभी बहुत सारे और प्लांटर लगने बाकी है, ठीक है। तुमको क्या लग रहा है ये जो खाली स्पेस है मैं ऐसे छोड़ूंगा? ना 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 ना, ये बीच में मैं चलने के लिए जगह छोड़ दूंगा जब एम्प्लॉयज आ जाए। अरे भाई हंड्रेड परसेंट ग्रोथ हो भी गई इसकी। बीच में मैं एम्प्लॉयज़ के चलने के लिए जगह छोड़ दूंगा। और हाँ एक चीज़ तो बताना भूल गया, जो तुम एम्प्लॉयज़ का बोल रहे थे ना कि सिक्सटी परसेंट वाले को कट करो, इसको कट करो, उसको कट करो, हटा दिया, सबको हटा दिया। आप देख रहे हो अपने पास में एक बंदा, ये 55% स्किल है इसकी, बट 14% कट ले रहा है, चलता है। थोड़ा सा लेट माल बिकेगा बट पैसे अपने पास में ज़्यादा आएंगे, चलता है, मेरे को कोई दिक्कत नहीं। ये वाला बंदा जो है इसकी 52 स्किल है, ये ले रहा है 30% कट, ये भी बंदा अपने को चलता है। और ये तो अपना पुराना वाला बंदा है जो 89 स्किल वाला था और 36% ही कट ले रहा है। बाकी एक बार और चेक कर लेते हैं, 74 स्किल 60% कट, कोई फ़ायदे का नहीं है बंदा। बाकी क्या हो रहा है ये इधर साइड में 40 स्किल 31 कट 49 कट, नहीं ये ये वाला नहीं है तो सीधा आधा अमाउंट ले रहा। 2000 का अगर माल बेच दिया ना तो $1000 तो ये ले लेगा, जो कि कोई सेंस नहीं बनता, उससे अच्छा ना ही करो। हाँ ये एक बंदा हायर कर सकते हैं, ठीक है। अरे नहीं ये वाला बंदा चाहिए, ये वाले बंदे से ज्यादा ये वाला बंदा देख रहे हो ये 38% कट ले रहा भाई, 60 स्किल है, मैं ये हायर करूंगा। ये सिर्फ 19% कट ले रहा है, 66% की स्किल है। आ जाओ, अपने पास में टोटल अब हो चुके हैं चार चार एम्प्लॉयज। चौथा वाला बंदा आएगा। ये सामने कहाँ से डिब्बा एक पड़ा हुआ है, हैं? ये डिब्बा कहाँ? मैं बाहर जा नहीं सकता वरना मैं डिब्बा, तुम लोग जा सकते हो क्या बाहर? कोई तो डिब्बा गलती से छोड़कर चला गया क्या? आ, आ गया अपना न्यू वाला एम्प्लॉय आ गया। चलो अब ये जो डिब्बे है फटाफट से, ये इधर साइड में भी जगह थी, ये तो फैक्ट्री के मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ, ये मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ जगह, इधर मेरी नजर ही नहीं पड़ी है इधर भी, बट कुछ कर नहीं सकते बाहर। मैं सिर्फ मतलब जो भी चीजें है वो मंगाकर मैं सिर्फ अपनी फैक्ट्री के अंदर ही लगा सकता हूँ, बाहर मैं कुछ भी सेटअप नहीं कर सकता। चारों एम्प्लॉय आ गए ना अपने, हाँ मेरी जान, चार चार बंदे खड़े हुए अपने पास में। और आगे चल के जितने बंदे मिलेंगे अपने को अच्छी क्वान्टिटी वाले, मतलब अच्छी स्किल वाले और कम कट वाले, उनको भी अपन हायर करते चलेंगे। जितने एम्प्लॉयज आ रहे हैं आने दो, किसको भी अब फायर नहीं करेंगे। अगर जो ज्यादा कट वाले बंदे हैं बस वो लोग को फायर करेंगे, वैसे तो उतने कट वाले बंदे हैं नहीं। नासिर सेंट यू एट्टी थाउजेंड। ये देखो ये बंदे आए थे, ये बंदूक लेकर जा रहे, देखो पूछे भी नहीं, डायरेक्ट बस पैसा दे दिया और निकल लिए ये लोग। चलो ठीक है, उन्नीस स्किल पर आ चुके हैं हम फाइनली। नाइनटीन स्किल भाई लोग हमारे पास में हो, देखो कैसे जा रहे हो, उसके वो थे बंदे लोग थे। नाइन्टी परसेंट अपनी, सॉरी नाइन्टी परसेंट नहीं, नाइनटीन स्किल हो चुकी है। फोकस रखो गेम में, क्यों बहक जाते हैं यहाँ से वहाँ है। ये भी सारी की सारी सीट्स अपने रैक के अंदर जमा दी, अब बार बार बाहर आने की जरूरत नहीं है। चारों सप्लायर अपने खड़े हुए हैं।
एक चीज स्किल के अंदर चेक कर लेते हैं। अरे चार स्किल पॉइंट है, एक सेकंड, चार स्किल पॉइंट है, बट मैं इसको डायरेक्ट नहीं जा सकता यार, इसके पास में मैं डायरेक्ट नहीं जा सकता। ये स्प्रिंकलर और ये लाइटें, ये सब तीन के लाइट की मेरे को ज़रूरत नहीं है। स्प्रिंकलर को एक बारी मैं अनलॉक कर सकता हूँ, बाकी मैं बारह कैनबिस वाला ये कर लेता हूँ भाई, बारह प्लांट्स लगा सकते हैं, ये तीन लग रहे हैं ना, ये लो कर लिया अनलॉक, टेंशन नहीं। अब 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 अपन एम्प्लॉय हायर कर सकते हैं, साथ ही साथ अपन ये भी ग्रो कर सकते हैं, ठीक है भाई। बारह प्लांटर, हाँ ये जो खाली जगह है कि यहाँ पर बारह प्लांटर लगेंगे। वैसे ये सब भी हटा सकता हूँ मैं, बट हटा नहीं रहा। चलो अब बारी बारी, या फिर एक काम करते हैं, बारी बारी नहीं, थोड़ी सी मेहनत कर लेते और ऐसे ही लगा देते, जहाँ पर रैक्स रखी हुई है वहीं पर रैक्स को रहने देते, ठीक है। कोई बड़ा बंदा आ जाए जो ज़्यादा पे करे और ज़्यादा क्वांटिटी में अपने से माल खरीदे, फुल फाड़ू काम हो जाएगा और मज़ा आ जाएगा भाई एक ही बारी में। अभी तुम अकाउंट में मेरे पैसे देख लो यार, कुछ नहीं देखो, बस मेरे अकाउंट में पैसे देखो, सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स। और आज कुछ भी हो जाए एम्प्लॉय को हायर करना है यार, बट उसके लिए ग्राइंड करना पड़ेगा बहुत जोर के, बहुत ज्यादा जोर के। कर लेंगे ग्राइंड, कोई बात नहीं, शेर है हम शेर। एक बार कमेंट में सारे बंदे शेर लिख दो कि शेर है शेर। अब फटाफट से ये जो भी है माल निकालो और रैक्स के अंदर सूखने के लिए छोड़ दो। लेट्स गो भाई, ऑलमोस्ट सारे के सारे प्लांट्स लगा दिए, बस ये लास्ट के कुछ बचे हुए। और रैक जितनी भी अपन ने मंगाई थी ना वो बिल्कुल परफेक्ट, मतलब देख रहे हो तुम पूरा यहाँ से वहां तक क्वांटिटी पूरी भरी पड़ी है अपने पास में, पूरी रैक्स हो चुकी है फुल, हर एक चीज बिल्कुल मतलब ऐसे अपन ना कट टू कट चल रहे, देख रहे हो। अगर यहाँ पर दो चार प्लांट और रुक जाते ना, यहाँ पर रखने के लिए जगह नहीं होती, बट यस अब हो चुका है फाइनली पूरा काम। आ, मैं इनको कट करने से पहले ना यहाँ पर ये लगा देता हूँ भाई, ये लगाना ज़रूरी है क्योंकि मेरे कट करने तक ना ये कम से कम ग्रो तो होता रहेगा, वरना मैं इधर कट करने लग जाऊँ जब तक ये सारी जगह खाली पड़ी रहेगी तो अच्छा नहीं लगेगा। इससे अच्छा आ, पूरे सीड्स लगा दो बिल्कुल बढ़िया तरीके से। ओके, मन तो कर रहा है मेरा ये पूरे के पूरे पुराने वाले प्लांटर हटा के बड़े वाले लगा दूं, बट अभी ये सब मैंने सेट कर लिया है ना और इसके अंदर भी ज़्यादा क्वांटिटी में ही उग रहा है। अगर आगे चल के ज़रूरत पड़ेगी चेंज कर लेंगे, बट अभी ये रहने देते हैं, ठीक है। बारह प्लांटर के अंदर भाई तुम समझ रहे हो कितने सारे प्लांट एक ही बारी में ग्रो करेंगे। यार मैं कहीं छोड़ दिया कि कोई जगह पर सीड लगाना या फिर लगाया उस सारी जगह बिल्कुल। हाँ ये देखो इधर छूट गई थी ना, ये लगा दिया, बिल्कुल परफेक्ट हो गया। डन डना डन डन डना डन डन। बस ये लास्ट का कुछ बचा है। चलो भाई सारी की सारी सीड्स लग चुकी है। अब ये प्लांट ग्रो होता रहेगा जब तक अपन ये जो सूख चुके हैं पूरे के पूरे इनको कट कर लेते हैं। बाकी अभी देखो अपने को एक और ड्रग अनलॉक हुआ है जो कि फोर्टी डॉलर ग्राम, मतलब अभी ये वाला जो हमने अनलॉक किया था ना, ये सिर्फ बीस डॉलर ग्राम है, बट ये फोर्टी डॉलर ग्राम, मतलब बहुत ज़्यादा, एक ग्राम का चालीस डॉलर अपने को मिलेगा। बट इसकी ग्रोथ स्पीड जो है वो थोड़ी सी कम है, दिक्कत की बात नहीं है, वाटर यूजेज फुल है इसका, इसको भी अपन ग्रो करेंगे। बट अभी मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा हूँ, पहले एम्प्लॉय को अनलॉक करें या फिर ड्रग अनलॉक करें। पहले काम करेंगे, एम्प्लॉय अनलॉक कर लेंगे, क्योंकि वो ऑटोमेटिक काम करता रहेगा, अपने स्किल बढ़ते रहेंगे। उसके बाद में इसको तो अपन कभी भी वो कर सकते हैं। स्प्रिंकलर को भी छोड़ देते हैं, स्प्रिंकलर की भी अभी मेरे को उतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है जो अभी अपने। अरे क्या ग्रो, अरे भाई ग्रो भी हो गई क्या? एल यू कुछ है या नहीं? मैं अभी यहाँ का पुराना वाला माल अभी वो नहीं किया। चलो ठीक है, चार सौ फोर्टी टू इधर रखे हुए हैं। अ, क्या करूँ, सिर्फ स्टॉक करके रेडी कर लूँ या फिर चलो अभी फ़िलहाल में जमा तो करते हैं और उसके बाद में देखते हैं। अ, अपने को सप्लायर को माल देना है या फिर, अ, जो अपने पंटर लोग बाहर खड़े हुए उन्हीं को माल दे दूँ, क्योंकि पिछले तीन बारी से मैं, अ, सिर्फ सप्लायर को ही माल दे रहा हूँ। इतना सब खर्चा करने के बाद में पैंसठ हज़ार डॉलर अभी भी पड़ा हुआ है भाई। इसके अंदर अगर न्यू प्रॉपर्टी मैंने परचेस कर लिया ना, बहुत फाड़ू काम हो जाएगा, एक्सपीरियंस बढ़ जाएगा अपना दुगना तिगना। और मेरा स्किल तो देख रहे हो उन्नीस से बढ़ चुका भाई, उन्नीस से थोड़ा सा ज़्यादा हो चुका, बीस पर अभी हम कुछ ही देर के अंदर पहुंच जाएंगे अगर ये माल फटाफट से बिक गया तो। बाकी ये मैनुअली काम करने में ना बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा भाई हर एक चीज़ को, सच्ची में भी। सिर्फ दो स्किल पॉइंट चाहिए, कोई बड़ा सप्लायर आ जाए फुल फाड़ू काम हो जाएगा भाई, एकदम मज़ा आ जाएगा एक ही बार में। कितनी क्वांटिटी हुई है अभी? Nine twenty two, nine ninety two quantity ready हो चुकी है अपने पास में। चलो फटाफट से ये भी जो हो गया इसको भी रख देते हैं। ओह कोई तो आया रे नासिर भाई, तुम फिर से आ गए। अ, क्या चाहिए बताओ यार, तुम दो हज़ार का ही ऑर्डर दे रहे हो, ये कोई बात हुई है? डिक्लाइन भाई डिक्लाइन, जाओ, नहीं करना मेरे को, मेरे को ज़्यादा क्वांटिटी वाला माल चाहिए और तुम मेरे को पैसे ना थोड़े से कम दे रहे हो। अभी तो मैंने सीधा कैंसिल कर दिया, कोई दूसरा सप्लायर आने दो जो मेरे को ज़्यादा क्वांटिटी का ऑर्डर देगा मेरे पास, क्योंकि अभी उतना माल रेडी है ना, बस मेरे को डिब्बा पैक करना रहेगा और सामने वाले बंदे को पहुंचाना रहेगा। नासिर भाई तो गए, अभी कोई दूसरा सप्लायर आ जाए तो बढ़िया बात होगी। ये दो बारी से नासिर भाई अपने को सिर्फ ना, अ, दो हज़ार क्वांटिटी का ही ऑर्डर दे रहे हैं। दो हज़ार क्वांटिटी तो देखो तेरह सौ तो मेरे पास में अभी है, वो पैंतीस घंटे के बाद में आता, जब तक हम क्या करते फिर पैंतीस घंटे तक, है कि नहीं? उससे अच्छा कैंसिल ही कर दो, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। बट अगर ऑर्डर एक्सेप्ट कर लेता ना मैं, ऑलमोस्ट एक लाख डॉलर के करीब करीब पहुंच जाता भाई, एकदम आसानी से। वो भी बहुत दौड़ लिए, चुपचाप से रखो इधर और ख़त्म करो भाई। हाँ यार, जब से भागे जा रहा हूँ मैं यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ, सीधा शेल्फ उठाओ, बाजू रखो और ये देखो खत्म, टेंशन ही नहीं, एकदम स्पीड में पूरी रैक खाली एक ही बारी में। यार इतना माल रख दिया बट दो हज़ार की क्वांटिटी अभी भी नहीं हुई, सिर्फ अट्ठारह सौ बत्तीस की क्वांटिटी रेडी हुई है अपने पास में। दो हज़ार बहुत ज़्यादा है क्या? चलो कोई बात नहीं, दो हज़ार हो जाएंगे, अभी नहीं तो बाद में हो जाएंगे। अभी कितना टोटल अपने पास में है? वन एट सिक्स टू की क्वांटिटी हुई है बस। ओके अब ये तो पूरी मेरी फसल रेडी हो गई, अब दोबारा से इनको हार्वेस्ट करना और दोबारा से ये सारे इसके अंदर मतलब वही प्रोसेस दोबारा से करना है। एम्प्लॉय अनलॉक हो जा भाई, एम्प्लॉय अनलॉक हो जा। वैसे ये मशरूम क्या है कमिंग सून बता रहा है, बट हम जैसे ही ये सारे स्किल ख़त्म कर देंगे ना भाई, उसके बाद में तो सीधा ये मिथ कुक स्टेशन पर पहुंच जाएंगे। यहाँ से तो फुल फाड़ू, ये कितने में बिकेगा ये मेरे को पता नहीं है, बट बिकेगा। और यहाँ के तो एम्प्लॉय देख रहे हो, ये मिथ वर्कर, हम बहुत नेक्स्ट लेवल जाने वाले, तुम समझ रहे हो, तुम मेरे को ऐसा चिल्लर मत समझो, अपन मचाएंगे तबाही, वो भी खतरनाक वाली। मैं ना अभी काफी टाइम से बड़े से सप्लायर का इंतजार कर रहा हूँ, क्या करूँ, सप्लायर का इंतजार करूँ या फिर जो अपने पास रेगुलर ऑर्डर है ये पैक कर दूँ, क्या बोलते हो? मैं काम करता हूँ यार, चलो ये सीधा पैक करते और दे देते वो लोग को, वो भी तो खड़े ना अपने भरोसे खड़े, उनका भी तो घर चलता है भाई। और ये लोग मेरे को उल्टा ज़्यादा पैसे ला के देते हैं। ये 1960 का डब्बा है, तू 19% कट, 36 कट, 14 कट और 30 कट, 14 वाले तू जा, तू लेकर जा। कितनी देर से बेचारे लोग खड़े हैं ना, इसीलिए बस एक डिब्बा रेडी करके दे दिया। मेरे को, मेरे को भरोसा है, मेरे को पूरा पूरा भरोसा है, अभी कुछ देर के अंदर कोई ना कोई बंदा आएगा जो अपने को बड़ी क्वांटिटी का ऑर्डर देगा और उसके अंदर अपन एक ही बारी में ऐसा झटके से पैसा बना लेंगे। मैं बस वो चीज़ का इंतज़ार कर रहा हूँ, इसलिए जो अपने डीलर लोग हैं ना, इनको मैं माल बेचने के लिए दे नहीं रहा हूँ, उनके छोटे छोटे डिब्बे में पैक नहीं कर रहा भाई। नासिर नहीं तो कोई ना कोई और सप्लायर आएगा, वो 3000 क्वांटिटी वाला बंदा ही आ जाए तो मस्त काम हो जाएगा यार। बट पता नहीं आएगा भी या नहीं, नाराज़ होकर तो गया था देखो 2-3 दिन पहले अपने से वो। अब अपना माल भी कहा इतनी देर के बाद, और 1689 डॉलर आए, देख रहे हो। 2000 का भी पूरा माल नहीं था, उसमें से बंदे ने बस छोटा सा कट लिया, फायदा हुआ। टाइम लगा उसको बेच के आने में, बट मेरे को थोड़ी कहीं जाना है भाई, फायदा हुआ अपना, थोड़ा सा वक्त लगा माल बिकने के लिए, बट पूरा का पूरा माल बिक चुका है। वेरी वेरी नाइस। अभी मैंने न्यू वाले प्लांटर खरीदा ही नहीं भाई, न्यू वाले प्लांटर एक भी मैंने परचेस नहीं किया। मन तो कर रहा है परचेस कर लूँ, बट मेरे को ऐसा मन है कि आज का एपिसोड अंत होने से पहले अपने पास में एक लाख डॉलर अकाउंट में ऐसे बस पड़े रहे, ताकि मैं न्यू प्रॉपर्टी परचेस कर सकूं भाई। वहां पर भी तो जाकर सेटअप कर लेंगे फिर, वहां पर तो बड़े वाले प्लांटर सब बड़ा बड़ा लगाएंगे वहां पर, क्योंकि एम्प्लॉय बहुत जल्द, बहुत ही ज्यादा जल्द आने वाले। ये क्या अपना, अरे यार ये तो अपना वो आने वाला आ रहा है, एम्प्लॉय आ रहा है, डीलर आ रहा है, डीलर। चलो ठीक है, अब ये तो हो गया। इधर कितनी क्वांटिटी, 1700 की क्वांटिटी रखी हुई है। वेरी नाइस, वेरी नाइस। कोई बात नहीं, मैं एक मिनट के अंदर फटाफट से सारे सीड लगा देता हूँ भाई, जल्दी जल्दी। मेरे यहाँ पर प्लांट लगाने तक, पूरे बैक साइड जाने तक, सामने के प्लांट 70 रेडी हो गए, ठीक है, 71%। और यहाँ के पूरे जितने भी हमने सूखने के लिए छोड़े थे, ये भी पूरे के पूरे रेडी हो गए। मतलब भाई बहुत ज़्यादा स्पीड से हमारी तरक्की हो रही है। अभी तो हुई नहीं, तरक्की होना स्टार्ट ही नहीं हुई। मैं सिर्फ बड़े बंदे का इंतज़ार कर रहा हूँ, कोई बड़ा क्वांटिटी वाला बंदा आ जाए भाई, पैसे की बारिश एकदम फुल फाड़। वैसे न्यू प्रॉपर्टी तो मैं अभी एकदम इंस्टेंट खरीद सकता हूँ, ठीक है, इंस्टेंट खरीद सकते हैं, बट खरीद के करेंगे क्या? एम्प्लॉय आ जाए बस। अरे एक सेकंड, एक और स्किल पॉइंट जमा हो गया। यस, दो स्किल पॉइंट आ गए। एक स्किल पॉइंट चाहिए बस अपने को, एक स्किल पॉइंट चाहिए। आज एम्प्लॉय भाई आ जाएगा अपने पास में। उसके लिए ना क्या करना पड़ेगा मालूम? सीधा सीधा पहले मैं एक काम करता हूँ, रुको एक सेकंड, मैं फटाफट से पूरी क्वांटिटी रेडी कर लेता हूँ। इधर कितना बाईस सौ की क्वांटिटी रेडी हो चुकी, वेरी वेरी नाइस। एक सेकंड देना बस, मैं रख लूँ एक बार, मेरे को टोटल क्वांटिटी चेक करना है। मैं एक बार सारे अपने सप्लायर को ही भेजना चालू कर दिया ना डिब्बे देकर मार्केट में, वही अपने को अपना मतलब एक और स्किल पॉइंट जो अपने को चाहिए ना वो अपने को मिल जाएगा एक फटाफट से। बट पहले एक बार मेरे को आंखों को तसल्ली देना है कि कितनी क्वांटिटी का माल मेरे पास पड़ा हुआ है। <laughs> और मेरे को ऐसा फील आ रहा है जैसा मैं डिब्बे रेडी कर दूंगा ना, वैसे ही कोई ना कोई बड़ा सप्लायर या डीलर आके अपने पास में खड़ा हो जाएगा और बोलेगा पाँच हज़ार की क्वांटिटी दो, दो हज़ार की क्वांटिटी दो, ऐसे वाले डीलर आके खड़े हो जाएंगे। अभी हम इतने ज़्यादा बिजी हो गए, मतलब क्या हो रहा है मालूम, मैं ये फर्स्ट वाले प्लांटर से सीड लगाकर एंड तक जा रहा हूँ ना, तो ये फर्स्ट वाले जो प्लांटर है ये सेवेंटी परसेंट ग्रो हो जा रहे हैं, ठीक है। और जो ऑलरेडी अपन फसल काट के यहाँ सूखने के लिए छोड़ दे रहे हैं, जब तक ये भी रेडी हो जा रहे तो टाइम ही नहीं मिल रहा कोई भी दूसरी चीज़ करने का। ये रैक क्या कर रही है, हट जाओ, कोई नहीं आना चाहिए अपने बीच में, कोई भी नहीं, डिस्टर्ब करना ही नहीं भाई, बस उठाना है माल रखते जाना है, उठाना माल रखते जाना है। एग्जैक्ट मैं तुम्हें ढिश करके क्वांटिटी बताऊंगा कि अपने पास में कितने ग्राम की क्वांटिटी या कितने किलो माल अभी रेडी होकर पड़ा हुआ है। एक बंदा आ जाए बस, एक बंदा आ जाए जो कहे पाँच हज़ार की क्वांटिटी का मेरे को ऑर्डर है और मैं तुमको पचास हज़ार डॉलर दूंगा, एक लाख डॉलर दूंगा, या जो भी जितने भी डॉलर है वो दूंगा, बस दे दे वो और बंदा आ जाए। अगर नहीं आया, मेरे रैक रखने तक नहीं आया, तो फिर भाड़ में जाए बड़े बड़े डीलर। अपन जो अपने बंदों से काम लेते हैं चुपचाप से वो काम लेंगे, अपना स्किल बढ़ाएंगे और एम्प्लॉय हायर करेंगे भाई, सीधा सीधा काम। चलो पूरा रेडी, इधर भी ये पूरा रेडी हो गया, पूरा रेडी हो गया। बट इनको अभी रहने देते हैं, उसके अंदर ही रहने दे रहा हूँ मैं। मेरे को खुद अपने पास की क्वांटिटी कितनी रेडी हुई, तीन हज़ार दो सौ आठ की क्वांटिटी रेडी हो गई। कितनी? तीन हज़ार दो सौ आठ। चलो ठीक है, अब वो लोग तो आने से रहे जब तक मैं काम करता हूँ। यही जो है इसके डिब्बे बनाते हैं और मार्केट में बच्चे लोग को बोलते हैं कि जाओ जाकर सीधा बेच के आओ। कम कट वाला बंदा, ये उन्नीस परसेंट कट, छत्तीस चौदह और ये उन्नीस वाले बंदे, अब की बार तू जा, ठीक है, अब की बार तू जा और पूरा माल बेच के आ। चलो अब फटाफट से तीन डिब्बे और रेडी कर लेते हैं, है ना। Sixty six thousand dollar in account बैलेंस पड़ा हुआ है। सिक्सटी सेवन थाउजेंड ही समझ लो। बाकी कितने का डिब्बा है? ये उन्नीस सौ साठ का डिब्बा है तो ये एक काम कर थर्टी परसेंट कटवा ले, अब के तू चला जा। इतना सब पैक करने के बाद में भी तीन हज़ार की क्वांटिटी स्टॉक में रखी हुई है। आगे चलकर देखना, कम से कम दस बीस हज़ार की क्वांटिटी ऐसे पड़े रहेगी अपने पास में। अगर कोई भी बड़ा बंदा आएगा कि हाँ भाई मेरे को इतनी क्वांटिटी का ऑर्डर चाहिए, तुरंत दे देंगे उसको। ये चौदह परसेंट कटवा ले, तू जा। अब ये लास्ट डिब्बा रेडी कर रहा हूँ मैं, बस ज़्यादा नहीं करना, क्योंकि अब ये जब तक बेच के आएंगे थोड़ा सा स्किल भी तो बढ़ता रहेगा। पूरे डिब्बे बनाकर रेडी कर लूंगा और एक और, और अगर गलती से कोई सप्लायर आ गया तो दिक्कत हो जाएगी ना। अभी देखो चारों बंदों को चार डिब्बे दे दिया, ये मार्केट में अभी बेच के आएंगे, इनको आने के लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा। तब तक हो सकता है बीच में कोई सप्लायर आ जाए। वैसे फ़ोन भी अपने पास में, देखो फ़ोन के अंदर सारी चीज़ें, अपकमिंग इवेंट नहीं दिख रहा। बाकी ये अपने मॉम का भी मैसेज आया है इसके ऊपर। बाकी ये नासिर भाई, नासिर भाई से ये पूरे नासिर भाई के मैसेज है। कोई बंदा आ जाए यार जल्दी से, कोई ऐसा बंदा आ जाए। अरे इतनी जल्दी सोलह सौ रुपये मिल भी गए, चलो ठीक है कोई बात नहीं। लगाओ वापस से पूरी की पूरी रैक, सजाओ, माल से सजा दो अब।
A few moments later.
चलो भाई सारे के सारे सप्लायर ने अपना माल बेच दिया है और अकाउंट में अपने सेवेंटी टू थाउजेंड डॉलर्स आ चुके हैं। वेरी वेरी नाइस। आधी स्किल चाहिए मेरे को, बस आधी स्किल चाहिए। आधी भी नहीं, फोर्टी परसेंट स्किल चाहिए। ट्वेंटी से तो ज़्यादा स्किल मिल गई। स्किल बढ़ रही है अपनी, जितने भी मैं हार्वेस्ट कर रहा हूँ या जो भी चीज़ें कर रहा हूँ ना, इससे अपनी स्किल तो बढ़ रही है। और सबको मैं पहले से ही इधर सजा कर रख रहा हूँ। देखना मेरे इतने करने था कि एट्टी एट्टी परसेंट नाइन्टी परसेंट सच चुके हैं। दो सप्लायर अपने पास में आ गए, जब तक इनका दो का डिब्बा रेडी करके इनको भी मार्केट में छू करा देते हैं। मेरे को तो ऐसा लग रहा है मेरी यही फैक्ट्री में कई सात आठ लाख डॉलर ना कमा लूँ मैं। <laughs> एक और डीलर आ चुका है। एले तू एक काम कर, सिक्सटी सिक्स वाले बंदे तू जा लेकर। ये पूरा माल ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, ठीक है, ये पूरा माल ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। ये भी उन्नीस सौ साठ डॉलर का माल है। और तीनों बंदे खड़े, चल ठीक है जो मिल रहा है दे दो बस माल, जाओ तुम बस मार्केट में बेच के आओ, मेरे को चाहिए पैसा। अभी मेरे पास में पच्चीस सौ की क्वांटिटी, इतना सब डिब्बे रेडी करने के बाद में पच्चीस सौ की क्वांटिटी पड़ी हुई है। ये डॉट उन्नीस सौ का माल है जो दिख रहा है। तू चला जा, चौदह परसेंट कट वाले बंदे। एक बार एम्प्लॉयज़ के अंदर जाकर ना और एक बार चेक कर लेते हैं कि अगर कोई अच्छा वाला एम्प्लॉय आ गया हो कम कट वाला तो उसको भी तुरंत हायर करेंगे और बस खड़े कर देंगे उसको अपने पास में कि ये लोग कंटिन्यू माल बेचते रहे। ये देखो ये सिक्सटी सेवन स्किल है बट सिक्सटी परसेंट कट ले रहा है, कोई फ़ायदे का नहीं। हाँ इसको एक बार सोच सकते हैं, ये थर्टी थ्री परसेंट ले रहा है बट रहने देते, एक बार नीचे चेक कर लेंगे। आहा आहा, थर्टी फोर परसेंट कट और नाइन्टी कुछ समथिंग स्किल थी उसकी। वेरी नाइस। ये एलन की भी देख रहे हो, उसको भी एक बार एलन को सोच सकते हैं। सेवेंटी फोर स्किल है, थर्टी सेवन परसेंट कट ले रहा है बट ठीक है चलो कोई ना। बाकी नीचे तो ये कोई काम के नहीं है। एक एम्प्लॉय मिल गया अपने को जिसको मैंने हायर Karliya. वेरी नाइस, फायदा हुआ। आ रहा है वो, चल के आ रहा है अपने पास में। चलो अब हार्वेस्टिंग करते, पैसे आना अपने पास में दोबारा से चालू हो चुके हैं। Let's go. Skill अपना नाइनटीन से ट्वेंटी पर कब गया मेरे को तो समझ में भी नहीं आया। मैं काम के अंदर इतना ज़्यादा बिजी हो गया था भाई। <laughs> पूरा फोकस, पूरा दिल दिमाग कलेजा गुर्दा इधर ही लगा हुआ था। और बड़ी साइज वाली रैक मिल जाए यार, इसके अंदर सिर्फ दस आ रहे, बड़ी साइज वाली मिली ना तो कुछ तो हो। एक रैक के अंदर ज़्यादा सामान लेकर जाइए, बीच बीच में ये ख़त्म हो जा रही रैक। दस ही क्वांटिटी रख रहे हैं ना इसके अंदर, दस प्लांट रख रहे हैं सूखने के लिए, पूरी रैक भर जा रही भाई।
Five minutes later.
चलो भाई पूरा का पूरा माल कट हो गया। ये वाला माल भी सूख चुका है और सप्लायर आ गया। हाँ सप्लायर, अरे पूरे सप्लायर आ गए। अरे मेरे पास में सेवेंटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स हो चुके हैं मेरी जान। कोई बात नहीं, सीड्स भी अपने पास में ख़त्म होने वाले हैं। अब ये जितने सीड के डिब्बे पड़े हुए हैं क्या, ये सारे के सारे सीड जो है अपने को इसी अपने जितने प्लांटर अपने पास में पड़े हुए ना, ये पूरे प्लांटर के अंदर जाएंगे। चलो फटाफट से इसके अंदर रख लो। मेरे पास बड़े बड़े डीलर क्यों नहीं आ रहे, मेरे समझ में नहीं आ रहा। नासिर भाई को एक बार मना क्या कर दिया, वो तो आए नहीं। कितनी देर हो गई अभी अपने को ऐसे काम करते हुए भाई, सच्ची में भी बहुत ज्यादा देर हो गई ना। अरे भाई नासिर भाई आ गए, नासिर भाई आ गए फाइनली। चार हजार कैनबिस का ऑर्डर है, एक्सेप्ट फिफ्टी सिक्स थाउजेंड डॉलर दे रहे हैं। ये कम दे रहा है मेरे को पता है पैसा। आ, चलो ठीक है कोई बात नहीं, ले लो ऑर्डर एक्सेप्ट कर लो। मेरे पास में है उतनी क्वांटिटी है, तीन हज़ार तो है भाई, तीन हज़ार अभी पड़ी है, चार हज़ार तो क्या है, कुछ भी हलवा है अपने लिए। डीलर लोग तुम लोग अब आराम करो, ठीक है, तुम लोग क्या करो आराम करो। मेरे पास में अभी थर्टी थ्री हंड्रेड या कुछ तो क्वांटिटी पड़ी हुई है, कितनी है, तीन हज़ार चार सौ की क्वांटिटी अभी रखी हुई है। मतलब अरे भाई हो गया, अपने पास में छप्पन हज़ार डॉलर आ गए। मतलब आज न्यू प्रॉपर्टी अनलॉक होने वाली है, साथ ही साथ एक एम्प्लॉय भी आने वाला है, दोनों चीज़ें एक साथ होने वाली है। फिर उसके बाद में तो दूसरे वाले एम्प्लॉय का बस मेरे को इंतजार करना है। अभी कौन सा वाला प्लांटर वाला एम्प्लॉय अनलॉक होगा या कौन सा वाला एम्प्लॉय होगा, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, रुक जाओ। हो गया पूरा डन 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 डन। अभी सीड लगाना है और थोड़ी सी क्वांटिटी अपने को उगाना है बस, और कुछ भी नहीं करना। छप्पन हज़ार डॉलर अपने पास में आने वाले। बंदा कितनी देर में आएगा वैसे? ये देखो तीन हज़ार आठ सौ की क्वान्टिटी तो अभी रेडी हो गई। पहले मैं काम करता हूँ, एक डिब्बा रेडी, दो डिब्बा रेडी, तीन डिब्बे रेडी, ठीक है हो गया ना, तीन तीन की क्वांटिटी रेडी हो चुकी है। लो नासिर भाई आएंगे, माल उठाएंगे, लेकर जाएंगे, टेंशन हो चुका अपना खत्म। स्किल देखो बस, तुम स्किल के ऊपर नजर रखना, किसी भी वक्त हम अपनी मतलब स्किल बढ़ सकती है भाई, स्किल के ऊपर नजर रखना। इतनी भी क्वांटिटी अगर मैंने ग्रो Karliya ना अभी तो भी मेरा काम हो गया समझ लो। हेलो पूरे प्लांट्स बिल्कुल रेडी, परफेक्ट। रैक को हटाओ यहाँ से। अरे यस को हो गई अपनी स्किल बराबर। ला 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 टिरी री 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 री। अपने पास एम्प्लॉय आने वाला है, बस एक ही सेकंड के अंदर। मेरे को सब्र नहीं है, मैं जा रहा हूँ एम्प्लॉय वाले को अनलॉक करने के लिए। ए ले भाई, ए ले भाई, कैनबीज वर्कर आ गया। बट इसको हायर कहाँ से करते हैं कैनबीज वर्कर को? आ ये रहा वर्कर। अच्छा इनकी सैलरी का भी ऐसा जुगाड़ है। इसकी स्किल देख रहे हो, ये हज़ार रुपये ले रहा है। ये सारे सेम ही है क्या? एक हज़ार डॉलर ले रहे हो वो पर डे काम करने के लिए, और स्किल है थर्टी सेवन।
आ, चलो ठीक है, एक तो बंदा अभी फ़िलहाल में हायर करते हैं, जो कि कहा यहाँ पर खड़ा हुआ है। तेरे को क्या मेरे को टास्क देना पड़ेगा? है no available locker, what is this locker? Locker क्या है अभी? शॉप में चेक करते हैं किस लॉकर की बात कर रहा है ये। लॉकर क्या चीज़ है? अच्छा ये लॉकर ना, ओके ये लॉकर तेरा ले लिया, इसको यहाँ पर लगा दूं क्या? लगा दिया तेरा। तो क्या काम करेगा? बट ये कौन सा वाला वर्कर था, एक मिनट चेक करने दो। Will maintain and harvest cannabis plant. अच्छा यहाँ पर आ <laughs> यस ये लो भाई, ये एक और परचेस Karliya वर्कर जो है ये। आ ऊ आ <laughs> यस, तू बेटा निकल, तू निकल ले, तू निकल ले, चल चल निकल। ए बेटा जा काम कर, तेरे को लॉकर दिया ना, पुराने वाले को सीधा दफा कर दिया मैंने, टेंशन ही नहीं भाई, सीधा भाग जाओ, सीधा भाग जाओ। ये दो दो लॉकर रखे हुए, तेरे को काम करने की जरूरत नहीं। अच्छा ये आज का दिन काम करेगा, बाद में चला जाएगा क्या? या फिर ये खड़ा हुआ है ऐसी, देख रहे हो ये कितनी स्पीड में काम कर रहा है <laughs> कितनी ज्यादा स्पीड में काम कर रहा है हमारा मुन्ना। ये इधर ही खड़ा हो गया, पता नहीं ऐसे क्यों। चलो खड़ा हो गया तो हो गया, अभी क्या कर लेंगे अपन। सिक्सटी एट थाउजेंड डॉलर पड़े हुए हैं। ये माल रेडी हो गया। आ, या ये इसको सीड लगा के आने दो, मैं जब तक ना सीड और ऑर्डर कर लेता हूँ, ठीक है। मेरे पास में सीड्स ख़त्म हो चुके हैं क्योंकि फिलहाल मैं दस ऑर्डर करो, इतना है मैं कम से कम काम नहीं रुकना चाहिए ना। ये पूरे सीड्स मैं इधर छोड़ देता हूँ। वो बंदा बीच में क्यों स्टक हो गया पता नहीं मेरे को। भाई एम्प्लॉय देखते रहना है अपने को, ठीक है। अभी बहुत तगड़ा एम्प्लॉय मिल गया और खुशी हुई मेरे को। एक हज़ार रुपये ले रहा है वो दिन का, बट काम कितना ज़्यादा करेगा, मतलब मेरे को और प्लांटर लगाना पड़ेगा बीच में जल्दी से जल्दी। और ये भाग के दौड़ के सबके इधर रखना चालू हो गया। ये सारी चीजें <laughs> हमारे पास में एम्प्लॉय आ गया भाई, काम कर रहा है वो फुल रफ्तार से, ठीक है, फुल रफ्तार से काम कर रहा है वो। मैं एक काम करता हूँ, जो मैंने फैला कर लगाया हूँ ना, ये जितने भी अपने पास में ये है, मैं इनको बस ऐसे चिपका कर अच्छे से सेट कर लेता हूँ ताकि पसारा पसारा ना लगे और कम जगह में ज़्यादा माल आ जाए। मैं एक और एम्प्लॉय हायर करूँगा भाई, मैं एक और एम्प्लॉय हायर करूँगा, तुम देखना। अभी दो तीन एम्प्लॉय दो तीन हज़ार डॉलर देंगे उनको, ये अपने को हज़ारों लाखों डॉलर बना के देने वाले हैं। यहाँ से जो अपना ग्राफ है क्या, ये तुम देखना। और लेवल ट्वेंटी वन भी देख रहे हो कितनी सारी कंप्लीट हो गई, क्योंकि अपने पास में एम्प्लॉय आ गया। मैं कुछ ना भी करूँ तो वो ऑटोमेटिक काम करते रह गए और अपने को वो करते रह गए भाई, देते रह गए, पैसा देते रह गए फुल। ये एक लॉकर बिल्कुल यहाँ, दूसरा लॉकर यहाँ, जितने एम्प्लॉय उतने लॉकर, ठीक है। बाकी जितने सीड्स है वो पूरे शेल्फ के अंदर। अगर ये बाहर फैले हुए रहते ना तो ये लोग काम नहीं करते मालूम। ये देख रहे हो बंदा इधर ही खड़ा हो गया। एक और एम्प्लॉय हायर करता हूँ ना मैं, कहा गया worker worker worker, 91 skill वाला बंदा, hire cannabis worker, yes hire Karliya. ये बाकी कम स्किल वाले बंदे नहीं चाहिए मेरे को, हायर स्किल वाले बंदे चाहिए जो कि काम करे। तू तेरा लॉकर नहीं है ना, मैं काम करूँ क्या लॉकर एक्स्ट्रा मंगा कर रख लूँ क्या? है दो लॉकर मंगा लूँ, चलो दो मंगा लेते, लगाता एक ही फिलहाल में लॉकर, ताकि ये कम से कम काम करना तो स्टार्ट कर दे भाई। मेरे को ये लोग को कोई टास्क देने की जरूरत ही नहीं है, ये बस जाएंगे भिड़ जाएंगे, इधर माल लगाएंगे, ये सूखता जाएगा। क्या कर रहे हैं ये, हैं क्या कर रहे हैं ये प्लांट्स को, जो भी कर रहे हैं भाई साहब। एक चीज बोलूँ तुमको तो प्लांट इधर वो हो चुका है, इसको काट के लगाना चालू करो। चलो वो कभी भी आता होगा, 1000 की क्वांटिटी रेडी करनी है अपने को, जल्दी जल्दी करो, जल्दी से पूरी कटिंग वटिंग करो। मैं भी तुम्हारे साथ में लग रहा हूँ, सूखने के लिए छोड़ रहे इधर, ओके। बट ये काट के क्या इधर वो करेंगे, अपने पास में 986 की क्वांटिटी है बस अभी रखी हुई, चेक करना पड़ेगा अपने को। एक बंदा सीड लगा रहा है, एक बंदा तो वहाँ ग्लिच हो गया, उसको मैंने बीच से निकाल दिया इसीलिए ग्लिच हो गया शायद से, I don't know. 58,000 dollar पड़े हैं हमारे पास में, ठीक है। अभी कुछ ही देर में 1 लाख डॉलर हो जाएंगे। वैसे वक्त कितना है अपने पास, मतलब कितनी देर में इसको वो करना है, 25 घंटे है, मतलब अभी बहुत टाइम है। चलो ठीक है, इसकी 1000 की क्वांटिटी रेडी हो चुकी है, जब आएगा लेकर जाएगा। बाकी अभी फ़िलहाल तो बस क्या ही कर लेंगे अपन टाइम पास के अलावा। टाइम पास नहीं, एम्प्लॉय चेक करो, एम्प्लॉय कोई आया वर्कर, आ 91 स्किल, ये एक सेकेंड कॉस्ट ऑफ, अरे एक सेकेंड, अभी जो मेरे पास में वर्कर है कितने ले रहे हैं, एक एक हज़ार डॉलर ले रहे भाई, एक एक हज़ार डॉलर ले रहे, 91 स्किल है, ठीक है। और ये बंदा कितना ले रहा है, 8, अच्छा नहीं कॉस्ट टू हायर है ना, बाकी इनकी सैलरी तो 1000 रुपये है। अच्छा ऐसा है ना, कॉस्ट टू हायर मैंने देखा ही नहीं था। 50,000 रुपये पड़े, तीन तीन वर्कर आ चुके हैं। सीधा आओ और काम के लिए भिड़ जाओ, ठीक है। ज़्यादा टाइम पास करने की तुमको ज़रूरत नहीं है। एक टेबल इसको, ये जो अपना काम का टेबल है ना, इसको इधर से जो केमिस्ट्री टेबल है वो आएगा बिल्कुल, आ जाता तो मस्त काम हो जाता। इधर से एक काम करते फिर जैसा पहले था वैसे ही रहने देते, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाते। इधर साइड से रख सकता हूँ बट मैं इसको इधर से टेबल शायद से आ जाएगी, आ तो गई है बट ऐसे बीच में आ रही है, रहने दो। चलो इसको एज it is यहीं पर रहने देते। ये कट करके इधर भी रख, अरे हाँ ये लोग इधर भी रख रहे हैं ना भाई, ये लोग इधर भी रख रहे हैं, मतलब मेरे को और प्लांटर लगाना पड़ेगा इधर। मेरे को जल्दी से जल्दी प्लांटर मंगाना पड़ेगा जो है सबसे बड़ा वाला प्लांटर। अभी सिर्फ 2 प्लांटर मंगाता हूँ और 2 लाइट मेरे पास एक्स्ट्रा पड़ी हुई है, सिर्फ मेरे को एक स्प्रिंकलर लगेगा, एक ये मंगा लेते, बस हो गया अपना काम। इसको अपन सजाते हैं कुछ बीच में से तो आ रहे जा रहे हैं। मेरे को ये चेंज करना पड़ेगा, मेरे को यहाँ का सेटअप चेंज करना पड़ेगा जल्द से जल्द भाई। क्यों मालूम, यहाँ पर सीधा बड़े वाले प्लांटर लगाने पड़ेंगे। इधर देख रहे हो ऑलरेडी सीड लग गई है, ऐसा कैसा सीड लग गई इधर, कुछ तो किया नहीं मैंने यहाँ पर। ये जो एक्स्ट्रा लाइट था, ये लाइट इसको कैसे लगाएंगे यार अब। अब ये वाली लाइटों को ना मेरे को ऐसे बीच में लगाना पड़ेगा हीट के लिए बोलो या जैसे भी है। चलो ठीक है, अभी ये प्लांटर को तो मैं अभी फ़िलहाल में लगा रहा हूँ इधर साइड में, ठीक है। ये प्लांटर लगा दिया, इसको धूप मिल जाएगी इधर से। पानी का स्प्रिंकलर तो कवर करेगा क्या इधर का? अरे इधर का कवर कर रहा है ये, बड़ा वाला स्प्रिंकलर लगेगा इसके अंदर, ये कवर नहीं होने वाला। बट आ, क्या करे, चलो ठीक है जैसा भी है अभी लगाओ। आ, बड़ा वाला स्प्रिंकलर अनलॉक करता हूँ मैं स्किल बढ़ाकर, और फिर देख लेंगे वो वाले स्प्रिंकलर का क्या करना है तो, है ना। अब ये टेम्परेरी बस मैंने मंगा दिया, लगा दिया, बाकी जितना भी पानी देना है ये एक मंगा कर रख लेता हूँ, है ना। इससे मैं खुद ही पानी दे दूंगा, टेंशन नहीं है। लो इतना सा पानी देना रहेगा दे देंगे, इधर इधर का देखना रहेगा बस मेरे को। बाकी ये सब हटेगा, पूरा माल हटेगा, कद्दू कटेगा, सब में बटेगा। इधर कितना, एक दो तीन चार आ रहे भाई, चार रेडी हो चुके बंदे इधर। 691 की क्वांटिटी। मेरे को कुछ नहीं करना, मैं बस ऐसे बैठे रहूंगा, अपने एम्प्लॉय काम करते रहेंगे। <laughs> या मेहनत रंग लाई। स्किल 21 से 22 पर जाने वाली है। अभी मेरे पास में कोई स्किल नहीं पड़ी, I have zero skills. अभी दो चीज़ ज़रूरी हो चुकी है, एक तो ये स्प्रिंकलर बड़ा वाला, दूसरा ये बड़ी वाली लाइट जिसकी फुल रेंज है। ये दो चीज़ के लिए मेरे को स्किल पॉइंट लगेंगे। इसके लिए कितने लगेंगे? तीन स्किल पॉइंट, इसके लिए तीन स्किल पॉइंट, मतलब टोटल छः स्किल पॉइंट लगेंगे। बाकी ये वर्कर कितना, अरे ये वर्कर तो ये सिर्फ रिस्टॉक कैनेबिस प्रोडक्ट, जो भी बाहर माल पड़ा रहेगा ये इसको रिस्टॉक करेगा क्या? चलो ठीक है, ये भी मेरे को काम करने की ज़रूरत नहीं है, तो दो स्किल में अनलॉक हो जाएगा, इसका तो सीन नहीं है इतना सारा। बस फैक्ट्री को थोड़ा सा और अच्छे से करना पड़ेगा। तू क्यों ग्लिच होके खड़ा हुआ है भाई यहाँ पे, है क्या तकलीफ है तेरे को? ये लो पानी, मैनुअली पानी दे देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये बड़े वाले लग गए ना तो इनका थोड़ा सा सेटअप अलग है, थोड़ा सा और अलग दिमाग लगाना पड़ेगा। पहले तो स्किल बढ़ाना पड़ेगा, उसके बाद ही सारी चीज़ें होगी। अभी जैसा है ये एज it is run करते हैं। इसके साथ में मैं पुरानी वाली जो अपनी जगह थी, क्या मैं वहां पर भी काम चालू कर दूं क्या? वहां पर भी सेटअप रेडी कर देगा यार ये बंदा आ जाए डिस्ट्रीब्यूटर, अट्ठारह घंटे मतलब इसको और टाइम है। न्यू वाली प्रॉपर्टी कितने की आ रही है? Let me check. Real estate, what is this? अच्छा ये नासिर भाई अपने एरिया के ये मैक्स ऑर्डर चार हज़ार का देते हैं, ठीक है, और ये तीस परसेंट कट लेते हैं, ओके कोई प्रॉब्लम नहीं। बाकी इधर देख रहे हो ये पुराना एरिया आ रहा है अपना, मतलब इतना अगर एरिया देखेंगे ना तो अपने पुराने वाली फैक्ट्री में भी नासिर भाई आएंगे, मतलब ये न्यू वाली फैक्ट्री में भी नासिर भाई आएंगे, जो अपना पुराना वाला था वेयर हाउस वहां पर भी नासिर भाई काम करेंगे। अगर मैं यहाँ की प्रॉपर्टी परचेस करूंगा, ठीक है, जो कि आ रही है साठ हजार डॉलर की, तो यहाँ पर कौन सा बंदा आएगा? ये जोनस आएगा यहाँ पर जो 35% कट ले रहा है बस, बट मैक्स ऑर्डर देख रहे हो 7000 ग्राम्स का ऑर्डर देगा ये, वेरी नाइस। और इधर का बंदा देख रहे हो ये Diego 40% cut, but max order है 10,000 केजी।
केजी नहीं ग्राम या जो भी है, समझ रहे हो ना तुम। बाकी इधर है गुस्तावो, ये मैक्स ऑर्डर देगा फोर्टी नहीं थर्टी थाउजेंड ग्राम्स और ये कट लेगा फोर्टी फाइव। बाकी इधर की फैक्ट्री तो साढ़े सात लाख डॉलर की आ रही है, नो प्रॉब्लम। यहाँ पर इतने रैक्स की क्या मेरे को ज़रूरत नहीं है, ये सूखते जा रहा है तो क्या ये उठाकर इधर डालते जा रहे हैं। ग्यारह सौ बारह सौ की क्वान्टिटी पेड वर्कर, तीन हज़ार डॉलर इनकी सैलरी कट हो चुकी है, कोई बात नहीं। चलो फिर जब तक हम अपना तो पेट भरते हैं कम से कम, है ना। जो ये माल रेडी हो रहा है ये फटाफट से सप्लायर लोग को दो, ये मार्केट में बेचते रह गए। एक हज़ार में तो काफ़ी डिब्बे बन जाएंगे। चलो कोई ना। स्किल ट्वेंटी टू डन, ट्वेंटी टू से भी थोड़ी स्किल बढ़ गई है। चलो पूरे मिलके एक साथ काम करते भाई, पूरे मिलके एक साथ काम करेंगे। एक हज़ार में कम से कम भाई बहुत सारे डिब्बे रेडी होने वाले हैं। तो इसके अंदर तो आह चिकना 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 आह चिकना चिकना चिकना, बट अभी पैसे जोड़ के अपने को पुरानी वाली जो फैक्ट्री थी ना वहाँ पर भी थोड़े से सेटअप्स रेडी करना है ताकि कम से कम वहाँ से अपने को पैसे आना चालू हो जाए ना, अपने इनकम रुकी हुई है वहाँ की फैक्ट्री की। बाकी मेरे को डिज़ाइन पे तो काम करना पड़ेगा बहुत ज़्यादा भाई, डिज़ाइन पे बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी, क्योंकि वैसे अभी जो डिज़ाइन है इसमें भी काम निकल रहा है, बट निकालने वाला काम नहीं चाहिए, अच्छा वाला काम चाहिए। या फिर ये बड़े वाला प्लांटर अगर मेरे को सताएगा ना, ये हटा देंगे, इसको लगाएंगे नहीं, इसको दूसरी कोई बड़ी फैक्ट्री में लगाएंगे जहाँ पर थोड़े से और एडवांस वाले लाइट अगर इन फ्यूचर अपडेट के अंदर लॉक हो जाए तो वहाँ पर लगाएंगे। बाकी ये फैक्ट्री के अंदर ये जो नॉर्मल वाले प्लांटर अपने जो छः वाले लगे हुए हैं ना, सीधा ये लगाएंगे भाई। बाकी देखो डिब्बे, अरे एक दो तीन चार पाँच छः सात डिब्बे भाई, एक तो मेरे हाथ में था। जाओ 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 जाओ, छूटो तुरंत मार्केट में छूटो। कौन कौन सा वाला किसको दे रहा हूँ मेरे को खुद नहीं पता, बट मैं डिब्बे उठा रहा हूँ और सीधा ये लोग को माल दे दे रहा हूँ। ये लोग जाए और काम करके आए। Everything is good, perfect, very nice. कितना स्टॉक हो गया रिस्टॉक? सेवन थर्टी फाइव का स्टॉक पड़ा हुआ है। <laughs> तुम लोग को सैलरी ऐसे हलवे के जैसी बांट दूंगा मैं, तुम टेंशन मत लो। मेरे को चार हज़ार दिन का मेरा एक्सपेंस है समझ के चलूंगा मैं, जो मेरे को सैलरी बांटनी है। बाकी तुम लोग काम करते रहो भाई, बस तुमको टाइम टू टाइम सैलरी मिलती रहेगी, तुम बस एक नंबर का काम करते रहो। दो तीन डिब्बे, दो एक दो तीन। और कोई वर्कर आया है? आ, ना, ये सिक्सटी नाइन स्किल है नहीं। अपने को तीनों वर्कर भाई बहुत फाड़ मिल गए। देख रहे हो ninety one skill, ninety one skill, ninety one skill, सबकी नाइन्टी वन स्किल। अकाउंट में चालीस हज़ार रुपये पड़े हुए हैं। हाँ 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 बिल्कुल परफेक्ट। ये बड़े वाला प्लांटर सताएगा, मैं इसको सीधा हटा दूंगा यहाँ से, टेंशन ही नहीं। बाकी सीड्स खत्म हो गए हैं। Okay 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 okay, seeds खत्म हो गए भाई।
एक मिनट देना वरना मेरे पैसे वो रुक जाएंगे। जितने भी आ रहे हैं पूरे का पूरा माल उठाओ। हाँ इसको सजा दो, तुरंत डिब्बे खाली हो जाएंगे यहाँ से देखना। चलो अब मैं फटाफट से ना ये पूरे के पूरे सीड्स जमा तो उसके बाद जाकर आराम करते हैं। अगर कोई एम्प्लॉय मिल गया तो उसको भी हायर कर लूँगा। बाकी हम आज के एपिसोड को बस यहीं पर एंड करते हैं। एपिसोड कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, और नए आए हो चैनल पे एंजॉय किया तो please make sure to like and subscribe, क्योंकि इस चैनल पर मैं ऐसे बड़े बड़े गेम प्लेज लाता रहता हूँ। अभी और भी नए नए गेम प्लेज चैनल पर आने वाले हैं, तो भाई चैनल को Subscribe करके रख लो। अपडेट्स के लिए Instagram पर फॉलो कर लो यार। सारी चीज़ों का लिंक तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार चेक तो करो। बाकी यस, मिलता हूँ मैं आप सभी से अगले एपिसोड में। जब तक के लिए take care, bye bye, see you.